देखो, हरी मिर्च खाने में बहुत ही ज़्यादा मज़ा आता है, लेकिन ये ज़्यादा तीखा होने के कारण इसको हम खा नहीं पाते। लेकिन जब इसको हम चटपटा बनाकर खाते हैं तो ये बहुत ही नेक्स्ट लेवल का स्वाद देता है। तो इसीलिए आज हम हरी मिर्च को बिल्कुल बढ़िया तरीके से बनाकर तैयार करेंगे, जो खाने में टेस्टी होने वाला है, साथ ही चटपटा होने वाला है। तो सबसे पहले हरी मिर्च को हमने ले लिया, इसको अच्छे पानी से वॉश करके इसके बीच में से हमने चीरा लगा लिया है और साथ में हमने कढ़ाई के अंदर सरसों तेल रख लिया है। करीबन दो से तीन चम्मच के करीब हमने सरसों तेल लिया है और इसके अंदर हमने डाल दिया सरसों। सरसों इसलिए हमने डाला है ताकि सरसों जल्दी से जल्दी पककर तैयार हो जाए और एक बढ़िया फ्लेवर निकाल कर हमें दे। तो देखिए सरसों को हम अच्छी तरीके से फ्राई कर लेंगे सरसों डालने के बाद इस तरीके से, ताकि जो सरसों के अंदर कड़वापन है वो आसानी तरीके से दूर हो जाए। उसके बाद जो आपने हरी मिर्च में चीरा लगा कर रखा है वो हरी मिर्च आप डाल दीजिए कढ़ाई के अंदर। उसके बाद इसको गैस के कम फ्लेम पे आपको अच्छी तरीके से फ्राई कर लेना है ताकि जो हरी मिर्च है वो अच्छी तरीके से पक जाए। तो देखिए ये धीरे धीरे फ्राई होना शुरू हो चुका है और जब आप इसे चीरा लगाकर फ्राई करोगे ना तो इसके अंदर का भी मटेरियल बढ़िया तरीके से पककर तैयार हो जाएगा। अब देखिए जैसे ही हरी मिर्च के ऊपर कलर आने लग जाएगा, यानी जैसे जैसे ये पकने लग जाएगा तो इसके ऊपर जो है उसकी पापड़ी होती है, यानी कि हरी मिर्च की ऊपरी परत होती है, वो अच्छी तरीके से पकना शुरू हो जाएगा, आप देख पाओगे। और जैसे ये पक जाता है इसके अंदर कुछ मसाले मिला लेने हैं, जैसे कि हल्दी पाउडर, साथ में आपको थोड़ी धनिया पाउडर, जीरा पाउडर रख लेना है और इन मसाले के साथ इसको अच्छी तरीके से पका लेना है। देखिए जो फ्लेवर आने वाला है वो बिल्कुल नेक्स्ट लेवल का होगा, ताकि ये एक खट्टापन भी होगा इसके अंदर, चटपटा भी होने वाला है और साथ ही ये बिल्कुल नेक्स्ट लेवल की आपको स्वाद देने वाला है और सब्जी का भी एक फ्लेवर देने वाला है। इसके अंदर हमने डाला है सरसों, अदरक और लहसुन और इसको अच्छी तरीके से हमने पीस लिया है और ताकि ये पेस्ट बन चुका है और पेस्ट से हम इन सारे मटेरियल को फ्राई कर लेंगे। देखिए अब इसके अंदर अदरक आ चुका है, लहसुन भी आ चुका है और साथ में इसके अंदर सरसों भी आ चुका है, जो कि हमने पहले भी डाला था और अभी भी हमने डाला है। और इसके अंदर हमने पानी डालकर इसको अच्छी तरीके से फ्राई कर लिया है। और देखिए जो मसाला है बढ़िया तरीके से तैयार हो चुका है और यही मसाला जो हमें है नेक्स्ट लेवल का स्वाद देने वाला है और सब्जी का भी एक जो अनोखापन है वो हमें हमें देने वाला है ये रेसिपी। तो देखिए कुछ इस तरीके से आपको तैयार कर लेना है। और मिक्सी जार के अंदर जो हमारा मसाला रह गया था, यानी जो पेस्ट रह गया था, वो पेस्ट को हम इस तरीके से निकाल लेंगे और मिक्सी जार को हमने अच्छी तरीके से साफ़ कर लिया है। अब देखिए दोस्तों मिर्च को आपको अच्छी तरीके से फ्राई कर लेना है और मिर्च जो है 75% के करीब ये पक चुका है मिर्च और जो हम मसाले के साथ इसको फ्राई कर रहे हैं, लेकिन अभी इसके अंदर जो कमी है वो है नमक। नमक क्वांटिटी के हिसाब से थोड़ी ज़्यादा नमक डालें ताकि ये थोड़ा नमक के साथ इसका तीखापन दूर हो सके, तो इसीलिए हमने नमक की क्वांटिटी थोड़ा ज़्यादा रखा है।
और देखोगे जैसी नमक आप डालोगे तो ये मसाला जो है ये अच्छी तरीके से पक चुका है, लेकिन जब मसाला जो है वो मिर्च को छोड़ रही है तो इसके लिए हम क्या करेंगे दोस्तों, पहले तो हम इसको फ्राई कर लेंगे, लेकिन जैसे ही मसाला पक जाता है तब आपको क्या करना है, इसके अंदर करीबन थोड़ा थोड़ा पानी डाल लेना है। करीबन आपको 20 एम एल के करीब पानी डालना है ताकि ये पानी के साथ सारा मसाला जो है मिक्स हो जाए। देखिए कुछ इस तरीके से आपको मिक्स कर लेना है और कितना बढ़िया लग रहा है, बिल्कुल चटपटा और यमी बनकर तैयार हो चुका है। ये एक रोटी के साथ आप इसे खा सकते हैं। और जब आपके घर में सब्जी ना हो या फिर कुछ भी ना हो तो मिर्च को आप इस तरीके से फ्राई कर सकते हैं। और सब्जी अभी के टाइम में इतना महंगा है तो आप मिर्ची बनाकर इस तरीके से खाइए, जो कि खाने में एक बढ़िया स्वाद देने वाला। और एक बार जब मिर्च को इस तरीके से फ्राई करके खाओगे ना तो आप बाहर की सब्जी भी भूल जाओगे, क्योंकि इसके अंदर जो चटपटापन है वो आपको कहीं भी नहीं मिलने वाला है। तो दोस्तों आपको मिर्च की fry recipe कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर करना। अपना कीमती समय देने के लिए थैंक यू सो मच दोस्तों। लास्ट में आपको नींबू निचोड़ लेना है इसके अंदर, ताकि जो है बढ़िया तरीके से चटपटा स्वाद आ सके। चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर फॉलो कर लेना, ताकि हम आपके लिए ऐसी बेहतरीन रेसिपी लेकर आते रहें।